तो दोस्तों फाइनली आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं ऐसे लोन एप्लीकेशन के बारे में, जिसमें कि आपको आधार कार्ड और पैन कार्ड के जरिए से Loan अमाउंट्स आप ले सकते हैं तीस हज़ार रुपये से लेकर पूरे एक लाख रुपए तक का लोन। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको लाइव प्रूफ देने वाला हूं कि मुझे यहाँ पर कितने रुपए की लिमिट मिली है। तो दोस्तों उससे पहले हम आपको बताएंगे कैसे रजिस्ट्रेशन करना है, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, सारी चीज़ें दोस्तों वीडियो में आपके साथ लाइव करने वाला हूँ। और दोस्तों ये भी बताएंगे दोस्तों कि यहाँ पर कितने की मुझे लिमिट मिली है, क्या एलिजिबिलिटी होगी, सारी जानकारी दोस्तों इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं। और दोस्तों वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि दोस्तों आपके लिए दोस्तों इस तरह का वीडियो आपके सामने बनाने के लिए बहुत ही दोस्तों मोटिवेशनल मिलता है। दोस्तों अगर एक लाइक कर देते तो बहुत ही उत्साहित होते हैं इस तरह के वीडियो आपके लिए बनाने के लिए। दोस्तों प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट, अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि लोन और फाइनेंस से रिलेटेड मैं दोस्तों आपके लिए वीडियो लाते रहता हूँ। दोस्तों मैं हूं अमित और आप देख रहे हैं टेक्निकल चैनल में आपका स्वागत करता हूँ। चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों वीडियो पसंद आने पर वीडियो को करिएगा लाइक, हमारे चैनल पर पहली बार आए तो करिएगा चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को भी हिट कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो के लिए नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों फाइनली आ चुका हूं मोबाइल की स्क्रीन पे। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको लाइव प्रूफ देने वाला हूं कि मैं यहां पर लोन अमाउंट्स निकाल चुका हूं, वो भी यहां पर अट्ठाईस सौ रुपये की लोन अमाउंट्स। ये कैसे पॉसिबल होगा, किस तरह से आपको यहाँ पर आधार कार्ड और पैन कार्ड के जरिए से आपको लोन अमाउंट्स मिलेंगे, सारी जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूँ, क्या एलिजिबिलिटी होगी, सब कुछ यहाँ पर आपको साफ साफ बताऊंगा। दोस्तों आधार कार्ड और पैन कार्ड के जरिए से आप लोन अमाउंट्स ले पाएंगे। दोस्तों मैं फिलहाल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर रखा हूं, तो एप्लीकेशन को जैसे ओपन करेंगे आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर के साथ इंटर कर लेना है और सिंपल नेक्स्ट कर लेना है। दोस्तों नेक्स्ट करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पर अपना पासवर्ड यहाँ पर एक क्रिएट कर लीजिए। जब भी अपना एप्लीकेशन ओपन करेंगे तो अपने एम पिन के जरिए से आप यहाँ पर लॉगिन कर पाएंगे। दोस्तों अपने इस मोबाइल नंबर से आप वेरिफिकेशन भी कर लीजिएगा। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ तीस हज़ार रुपये की लिमिट मिल चुकी है, जैसे कि आप यहाँ पर जैसे आप यहाँ पर रजिस्टर करते हैं। दोस्तों यहाँ पर जैसे कि आपको यहाँ पर आपको इन्फॉर्मेशन शेयर करना होगा, उसके बाद जैसे आपके डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई होते हैं आपको अप्रूवल भी मिल जाती है, उसके बाद बैंक अकाउंट में ले सकते हैं। चलिए इस गेट the money के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे दोस्तों इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ फोर स्टेप में आपको ये लोन्स कंप्लीट करना होगा, यानी कि डॉक्यूमेंट्स आपको इन्फॉर्मेशन शेयर करने होंगे फोर स्टेप में। तो दोस्तों बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको शेयर करने होंगे, जो कि आपका पैन कार्ड में नाम होगा, फर्स्ट नेम लास्ट नेम, वही सही सही डिटेल्स डालिएगा। जो भी आपका जेंडर होगा, date of birth, email I D, आप भी जो वर्क इन्फॉर्मेशन होगा वही चीज़ें यहाँ पर डालिएगा। दोस्तों यहाँ पर डरने की जरूरत नहीं है कि आप अगर सेलेक्ट पर्सन है तभी यहाँ पर लोन्स के लिए अप्लाई कर पाइएगा। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पर अभी चालीस हज़ार की लोन दिखा रही है कि एलिजिबिलिटी। तो दोस्तों चलिए अभी यहाँ पर हम चेकआउट कर लेते हैं। दोस्तों लोन एलिजिबिलिटी पहले आपको मिलेगी, फिर लोन एप्लीकेशन को रिव्यू किया जाएगा। अगर आपकी अप्रूवल मिल जाती है तो लोन एग्रीमेंट आपको साइन करनी होगी। उसके बाद दोस्तों फोर्थ नंबर में आपका बैंक अकाउंट्स में आ जाते हैं। तो चलिए यहाँ पर continue to continue to apply के ऊपर आपको सिंपल क्लिक करना है और यहाँ पर जैसे कंटिन्यू टू अप्लाई के ऊपर क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पर के वाई सी डॉक्यूमेंट्स आपको वेरीफाई कराना होगा।
दोस्तों के वाई सी डॉक्यूमेंट्स में आपको यहाँ पर पैन कार्ड की फर्स्ट कॉपी देनी होगी और एक सेल्फी आपको अपलोड करना होगा और एड्रेस प्रूफ में यहाँ पर कुछ भी आधार कार्ड या फिर किसी तरह का कोई एड्रेस प्रूफ यहाँ पर दे सकते हैं। जैसे आप यहाँ पर दोस्तों ये सारी डिटेल्स देख सकते हैं, यहाँ पर मैंने फिलअप कर लिया है, ठीक है। आधार कार्ड अगर आप देते हो तो फ्रंट कॉपी बैक कॉपी आपको यहाँ पर देनी होगी और आपका पैन कार्ड है यहाँ पर आपको मेंशन करना होगा और कंटिन्यू के ऊपर सिंपल क्लिक करना है। तो दोस्तों ये सब सारी चीज़ें जैसे फिलअप कर देते हो दोस्तों इस तरह का आपको इंटरफेस मिलेगा, जैसे कि आप देख सकते हैं एप्लीकेशन सबमिट फॉर अप्रूवल। तो दोस्तों जैसे ही आप आपको अप्रूवल मिल जाती है, आपको एक नोटिफिकेशन मिल जाता है एप्लीकेशन के जरिए से या फिर आपको एस एम एस के जरिए से आपको कंफर्म कर दिया जाएगा कि आपकी लोन लिमिट्स कितनी हुई है अप्रूवल मिलने के बाद। अगर अप्रूवल हो जाती है दोस्तों डेफिनेटली आपको कहीं ना कहीं आपको लोन लिमिट्स जरूर मिल जाती है। चलिए वीडियो को थोड़ा स्किप कर देते हैं दोस्तों। जैसे स्किप करते हैं आप यहाँ पर देख पाएंगे कि मुझे यहाँ पर लोन अमाउंट्स मिल चुके हैं और मैंने यहाँ पर अट्ठाईस सौ रुपये की लिमिट भी पा चुका हूँ। इस वीडियो में आपको पूरी लाइफ देने वाला हूँ। चलिए वीडियो को दोबारा से हम देख लेते हैं। तो दोस्तों दोबारा से एप्लीकेशन को हम cashbean एप्लीकेशन ओपन कर लेते हैं और देखते हैं मेरा अप्रूवल हुआ है नहीं। सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में आपको लाइव प्रूफ देने वाला हूं। तो दोस्तों यहां पर देख सकते हैं cashbean एप्लीकेशन ओपन मैंने कर लिया है और यहां पर देख सकते हैं मैंने यहां अपने बैंक अकाउंट में भी लोन अमाउंट्स ले चुका हूं, जो कि यहां पर देख सकते हैं पच्चीस सौ रुपये। तो दोस्तों यहाँ पर अट्ठाईस सौ रुपये की लिमिट होती है, जो कि यहाँ पर processing fee, G S T, total interest rate यहाँ पर देख सकते हैं चार्ज किया जा रहा है, जो कि अट्ठाईस सौ पचहत्तर रुपये मुझे यहाँ पर पेमेंट्स करना होंगे, जो कि यहाँ पर देख सकते हैं थर्टीन जुलाई सॉरी थर्टीन अगस्त को मुझे यहाँ पर रिपेमेंट्स करना होगा। तो दोस्तों मैंने आपको बताया कि किस तरह से डॉक्यूमेंट्स वगैरह आप सही से अगर फिलअप कर लेते हैं तो आपको अप्रूवल दो हज़ार से लेकर दस लाख रुपए तक का भी लोन अमाउंट्स मिल सकता है, लेकिन आपका डिपेंड करता है आपके बेसिक डॉक्यूमेंट्स के ऊपर। और दोस्तों आपके अगर क्रेडिट स्कोर हैं तभी आप यहाँ पर लोन अमाउंट्स ले पाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं सारी चीज़ें यहाँ पर मुझे यहाँ पर interest rate के साथ यहाँ पर जी एस टी चार्ज भी यहाँ पर किया जा रहा है। टोटल रिपेमेंट्स मुझे अट्ठाईस सौ पचहत्तर रुपये यहाँ पर पेमेंट करना होगा। दोस्तों यहाँ पर processing fee दो सौ चौरासी रुपये दिया देना पड़ेगा, जी एस टी भी यहाँ पर बावन रुपीज़ है और यहाँ interest rate की बात करूँ तो उनचालीस रुपये यहाँ पर पेमेंट करना होगा दोस्तों। तो टोटल मेरे हो जाते हैं अट्ठाईस सौ पचहत्तर रुपये, जो कि मुझे यहाँ से पेमेंट्स करना होगा। तो मैं यहाँ पर थर्टीन को रिपेमेंट्स करने वाला हूँ, यानी थर्टीन अगस्त को। तो दोस्तों देख सकते हैं ये लाइव प्रूफ है, मुझे यहाँ पर अब इसके जानकारी में आपको लाइव प्रूफ दे दिया। अब मुझे यहाँ पर रिपेमेंट करना भी होगा। तो दोस्तों हम थर्टीन को रिपेमेंट्स करके आपको बताएंगे किस तरह से आपको रिपेमेंट्स करना है। तो दोस्तों सारी जानकारी आपको बता दी है किस तरह से रजिस्ट्रेशन करना था, किस तरह से आधार, फोटो, डॉक्यूमेंट्स वगैरह अपलोड करने थे, सारी चीज़ें मैंने वीडियो में क्लियर कर दिया है। और दोस्तों यहाँ पर लाइव प्रूफ भी बता दिया कि ये cashbean एप्लीकेशन फेक नहीं है, सारी चीज़ें आपको सही से डॉक्यूमेंट्स अगर आप देते हैं तो आपका लोन अप्रूव हो जाता है दोस्तों। तो दोस्तों छोटी सी वीडियो आपको पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर लाइव प्रूफ मैंने इसके बारे में बताया किस तरह से cashbean काम करती है, किस तरह से डॉक्यूमेंट वगैरह सबमिट करना था, सारी चीज़ें इस वीडियो में आपको बता दिया। तो दोस्तों प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट, अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को भी हिट कर दीजिएगा, क्योंकि दोस्तों आपको यहाँ पर लोन से रिलेटेड काफ़ी वीडियो आपको यहाँ पर मिलने वाला है। आधार कार्ड और पैन कार्ड के जरिए से भी आप Loan amount ले सकते हैं। इसके ऊपर काफ़ी वीडियो बनाया हुआ है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक चेकआउट कर सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं ऐसी ही नई एप्लीकेशन के साथ, तब तक के लिए good bye and take care दोस्तों।